नौश्कर दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चनल गाइट टू इंडियन डॉग ब्रीट्स में और आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव डिमोंस्ट्रेशन दोंगा एक भोटिया डॉग का की भोटिया डॉग होते कैसे हैं ये भोटिया डॉग जो है ये एक common भोटिया डॉग है जो 2000-500 मेटर की height पे मिलने वाला डॉग है और मैं एक बात के लिए आपसे माफी चाहूँगा कि ये जो मैंने वीडियो बनाई है ली है इसकी ये सोय हुए बोटिया की जैसी है क्योंकि ये दिन के टाइम पे वीडियो ले गई है और ये दिन के टा वो कैसे होते हैं तो ये धायाजर मीटर से बिलो की height वाला भोटिया डॉग है आप इसे देख सकते हैं कि ये कितना प्यारा डॉग है और इसको अगर एक नजर में देखा जाए तो मैं आपको बता दूँ ये एक Labrador डॉग से बड़ा होता है आपको जैसा देख भी रहा हो जो ये भोटिया डॉग है ये एक common भोटिया डॉग है मैं आपको फिर से बता हूँ इसकी height है around around 25 inches की उंचा ही है इसकी जबकि इसका weight है around 35 kg इनकी 35 kg का करीपरी 70 से 80 पांड के बीच इसका weight है और अब कुछ देखने में भी लग रहा हो कि काफी लंबा चोड़ा सा भोटिय है जबकि एक general भोटिया है और इसके बाल बहुत ज्यादा घने होते हैं मैं आपको एक वीडियो में भी बताया था कि इसके बाल बहुत ज्यादा घने होते हैं ये देखिए अप एकटा हुए रहते हैं सीप के जैसे बाल होते हैं वैसी इनके बाल होते हैं और इसका आप मा माथा होता है ये इनकी एक पहचान होती है पूँच इनकी अब देखिए कि कितनी भरी हुई पूँच होती है इनकी और उतने ही जवरेल है इनके पूरे सरीर में बाल होते हैं पूँच और गले के रिजिन में बहुत ज़्यादा बाल होते हैं इनके ये एक कॉमन बीस तो अटेक कर सकते हैं और वो भी तब आप इनको ऐसा ही इनको रेज इनको इसी तरीके से करते हैं अगर आप इन्हें लीस्ट में रखते हैं यानि कि जंजीर में बात के रखते हैं और खोलते नहीं है बिल्कुल तो यह खुंखार हो जाते हैं नहीं तो यह बहुत सांट से अपना रहते हैं कोई ऐसा एकदम से जैसे लेबरेडोर खेलने को आता है वैसा भी निकरेंगे अपने कोने में पढ़े रहते हैं आपको मैं एक चीज बताओं आपको जिसे सुनके हैरानी होगी वह यह कि इसका इतना वेट हुआ है इतनी ज्यादा है लेबरेडोर से डॉट है और इसकी डाइट जो है वो बहुत ही साधरन कुत्ते से भी कम है यह सुक है सुकी रोटिया मतलब बचा हुआ खाने पर नेर पर रहता है और इसको कोई ऐसा कोई पैडिग्री खाना नहीं मिलता है और फिर भी इसकी हाइट और वेट जो आप देख रहे हैं कि इस लीट रपकती है इनकी लेट थोड़े से लूज होते हैं ज्यादा लूज नहीं हलका सा लूजनास होती है इनकी लिपस के वहाँ पर और अब देख रहे हुँए ब्लैक भृटिया के एक पैचान होती है कि अकसर इनकी मूह के वहां पर हलका सा वाइट जैसा इसका पैच र नीचे को लटके हुए जो मैंने आपको वीडियो में बताया थे इनकी पहचान कि कान एकदम नीचे को लूज हुआते हैं और साइस तो आप देखी रहे हैं इसका यह हमने लिया था बागेश्च्वर से और इस तरह के भोटिया आपको जनरली जो मैंने आपको इसकी फीचर् रुपे से लेकि तक्रीबन 8000 के बीच में मिल जाएगा इनकी आप इसका एबरेज लगाई कि 3-4-4000 रुपे तक आपको यह मिल जाएगा आसानी से यह वीडियो एक कॉमन भोटिया की है अगली वीडियो में मैं आपको एक जो दाइजार मीटर से अबब हाइट वाले बोटियाज होते हैं उनके बाद मैं वीडियो बताऊंगा कि उनके कैसे होते हैं फीचर्स और उसके बाद टेबेटन मैश्चिफ की मैं वीडियो डालूँगा ऐसी लाइव तब तक के लिए धन्यवाल मेरे